प्रतिष्टाचारी प्रणित महिस्ट कुमार जैने शास्तरी डीमा पुर्ण आपके सामने लेकर के उपसे थूँ जैन जगत की आद्भुत अलोकिक अप्रति में ज्यान बढ़तर प्रतिवकुता जानों और जीतों सीजन टू जूनियर चेम्ट मैं आज की इस प्रतिवकुता का प्रार्ण करूं उसके पहले समस्त साथु भगवंतों के शरणों में नमुस्तु निविद्र करता हूं समस्तारिका माता जी को वंदामी निविद्र करता हूं एलक चुलक चुलिकाजी को इक्षामी सभी बृतियों को वंदना और आप सभी साथ हुनी बंदों को जैजनेत महानुभाव आप जानते हैं ये जेन जगत की जो प्रतियुक्ता है जानों और जीतों हम इसका सीजन टू लेकर के चल रहे हैं और इसने नए किरतिमान इस्थाबित किये हैं आज हमारे साथ में डीमापुर्णागा लेंड से नो वर्स क्यूपर का एक छोटा सा बालक बिहान चावडा यहां होट स्टीट पर है यहां उत्तर देने के लिए उसने कमर कसी हुई है बिलकुत तयार होकर के बैठा है आएए हम आपको मिलवाते हैं बिहान चावडा से बिहान जाई जिनेंद्र तो बिहान आप डीमापुर से यहां तक आए हैं क्या लगता है आपको आप कितना खेलेंगे जितना हो सकता है बीस कुश्चन होते हैं आपको लगता है आप इस तक जाओगे लगता तो नहीं है लेकिन जाओगे यह तो प्रतिक्ता का शुभारम करेंगे उसके पहले थोड़ी सी जानकरिडें लेते हैं विहान से उनके बारे में विहान आपके परिवार में कौन-कुन रहता है दादी, दादा, मुम्मी, पापा, मेरे एक छोटा भाई नहीं है, आपका एक छोटा भाई भी है, कितना छोटा है, मेरे से पांट साल छोटा, आप से पांट साल छोटा है, आप नो साल के हो, तो इसका मतलब है कि वो चार साल का हुआ, हाँ, दोड़ता भी है, आप जब पढ सबलब बाफिता होती है उसके बाद क्या होता हैर चिसको मुझ उसके बाद मम्य आपको मारती है यह हर घर की कहान ही और विहान ने बिल्कु सच बताया है कि छोटे बच्चे भाई लोग बहेन लोग तंग करते हैं बड़ों को पढ़ने में खेलने में कूदने में कोई भी चीज आती है उनके लिए तो छोटा भाई रोने लगता है और उसको छीनने लगता है और चीना वो जीतने वाले की पिठाई कर देते हैं और कभी-कभी आपको इसका बुरा भी लगता होगा ने यह गलत है पिर क्या करते हो आप आप रोना लगते हो अब इसलिए और तो क्या कर चकते हो लेकिन विहान यह बहुत सामन सी बात है चोटी सी प्रक्रिया है आपको छोटे है आपको जो भी खिलोने होते हैं उनसे मिल बाटके खिलना चाहिए और पढ़ाई करते हैं समय उसको प्रेम से समझाओ उसको भी लिखना सिखाओ पढ़ना सिखाओ तो पर वो आपको किताबे नहीं फाड़ेगा आपसे चीना जप्री नहीं किरेगा यह ना दोनों भाई सारे जीवन आपको साहता करेगा इसलिए भाईयों से बनाके अबस्त रखना चलिए आप तयार हैं हम शुरू करें तो विहान इसके कुछ नियम हैं हम आपको बताना चाहेंगे आप नियमों को ध्यान से सुन लिजे जिससे कि आपको यह खेल खेलने में आपस्विधा नहो कारिक्रम में कुल चार चरण होंगे जिसके प्रतेग चरण में प्रतिभागी से 5 प्रशन पूछे जाएंगे और संपून चरण में कुल 20 प्रशन होंगे पहले चरण का नाम पंच स्थावर होगा जिसमें पहला प्रशन प्रिथवी काई नामक, दूसरा जलकाई, तीसरा अगनिकाई, चौथा वायू काई, पांचवा प्रशन वनस्पतिकाई होगा इन प्रशनों के उत्तर देने के बाद प्रतिभागी दूसरे चरण विकलत्रय में प्रवेश करेगा, जिसमें छटवा प्रशन दू इंद्रिय नामक होगा, साथवा त्री इंद्रिय, आठवा चार इंद्रिय, नौवा असंगी पंचेंद्रिय और दस्वा प्रशन संगी प इस चरण को पार करते ही प्रतिभागी मुमुक्षु कहलाने लगेगा और प्रतियोगिता के अंतिम एवं चोथे चरण में प्रवेश करेगा जिसका 16 प्रश्ण नव अनुदिश नामक होगा सत्रवाँ प्रश्ण पंच अनुद्तर, अठारवाँ प्रश्ण चक्रवर्तीच, उननीसवाँ प्रश्ण तीर्थं करेच्छु, बीसवाँ एवं कारिक्रम कांतिम प्रश्ण मुक्षार्थी कहलाएगा एवं एक लाख ग्यारह हजार रुपए की धनराशी अपने नाम लेकिन आपको बता दें, पहले चरण में समय सीमा एक मिनट होगी, यानि 60 सेकिंड के अंदर ही प्रतिभागी को उत्तर देना अनिवार होगा, दूसरे चरण में प्रवेश करते ही उत्तर देने की ये सीमा समाप्थ हो जाएगी, इस प्रतियोगिता के दौरान दी जाएगी जिसका प्रयोग वे समय आने पर कर सकेंगे, पहला द्वेविकल्प, दूसरा प्रश्न परिवर्तन, तीसरा गाजियन गाइडेंस, चौथा संजीवनी, द्वेविकल्प जीवन रेखा का प्रयोग करने से कारिक्रम के प्रश्न में से दो घलत विकल्प हट ज रही है, तो वो प्रतिभागी अपने साथ हाए, अपने गाडियन को अपने सहयोग के लिए बुला सकते हैं। शेश राशी आपके नाम रिन के रूप में अंकित होगी, जो आपके द्वारा दिये गए अगले प्रश्न के सही उत्तर पर विजित राशी में से जमा की जाएगी। आप पूछे गए प्रश्न के उत्तर में स्योर नहीं होने पर इस जीवन रेखा का अधिक्तम तीन बार अधिकारी नहीं होगे। एक विजुल होगा जिसका नाम होगा देखो, बूजो और बनाओ, जिसमें आपको एक चित्र दिखाया जाएगा उसे आपको पहचानना है। आपको नियमों शर्ते हैं, सब समझ में आगए विहान? हाँ. हम सुरू करें. हाँ. चलिए, शुरू करते हैं, आज का चानो और जीतो सिजन टू जूनियर चेम. पहला प्रसुन है, 25 पड़ाओ में से प्रसुमी कायनाम का 1100 मुद्राओं के लिए विहान, आपकी स्क्रीन पर ये देखिए, ये रहा. मंदर जी में प्रवेश करें समय. पक्का है? हाँ. कोई डाउट? कोई डाउट नहीं. दोगो अगर डाउट होने से आप लाइफ लाइन का यूज़ कर सकते हैं? कोई डाउट नहीं. कोई डाउट नहीं. वेरी गुड. बहुत कॉन्विडेंट हैं, विहान. बहुत रुप्या बताएं क्या उत्तर सही है? बहुत सुंदर विहान. बहुत बढ़ी आप बिलकुँ सही उत्तर. आपने 1100 मुद्राइं जीत लिए. तो आप विहान 1100 मुद्राइं जीत करके आप वो कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है. इस रुप्यों का आप क्या करोगे । जाओगे? जाओगे, इस स्कािटाइक लिए जाओगे? जाओगे, न करणावान जा ग़ीब, पढ़ाई करोगे, क्या करोगे? या खीलो ने खिर्दाओगे? पढाई करें ने में रुप्यों का इपंचा पढ़ाऊगे, रुप पढ़ाओगे ना उससे किताब खिरें? उसे किताब खरके अच्छा इससे जो आपको रासी मेहा से आप जीत के जाने वाले हो उससे आप सुन्दर सुन्दर पुस्त के खरिदोगे और उनको पढ़ोगे तो बहुत अच्छी सोच के साथ में बिहान अगला प्रसुन है 21 समुद्राओं के लिए यह रहा भगवान मुनिस्वर्तनात का चिन्हें आपके विकल्प हैं विकल्प का बैल विकल्प खा चकवा विकल्प गाहरन और विकल्प गाह कचुआ ताइमर आपकी स्क्रीन के दाहिने तरफ चल लाए प्लीज लोग ऑप्शन गह गह कचुआ पक्का हाँ बगवान मुनिस्वर्तनात का चिन्हें विकल्प गाह कचुआ ऐसा विहान चावडा का मानना है निनाइक जी नियत करें विकल्प गाह कचुआ बताएं क्या ये सही उत्तर क्या लगता है विहान सही होगा लगता था सही होगा पक्का जी निनाइक जी बताएं अरे वाँ बिलकुल सही उत्तर बहुत बढ़िया जीत लिया आपने किस और पे आपका ये बिनिंग एमाउंट बढ़ता जा रहा है किताबों की साइज भी बढ़ेगी जो आप खरीदेने वाले हो है ना हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं तीसरा प्रस्ट एक तीस सो मुद्राओं के लिए 3100 ये रहा आपके सामने इन में से अलग पहचानी हैं आपके विकल्प हैं अभिनेंदरनात विकल्प खा चंदप्रव विकल्प गा वास्पूजी विकल्प गा शांतिरात इन चारती धंगरों में से अलग कौन हैं ये आपको बताना है पंडीजी लाइफ्लाइन अपको समझ में नहीं आ रहा है आपकी चार लाइफ्लाइन है दुई विकल्प जिसमें चार ओप्शन में से दो ऑप्शन जो गलत है वो हड़ जाएंगे एक सही गलत रह जाएगा प्रस्ण परिवरतन इस प्रस्ण की जागे नया प्रस्ण आज जाएगा गार्जियन गाइडेंस आप अपने किसी भी गार्जियन से इसमें सहायता ले सकेंगे और चौथी जीवन्रेखा है संजीवनी कौन सी उप्योग करेंगे गार्जियन गाइडेंस आप लेंगे शुरुवात में ही जी नियक जी गार्जियन गाइडेंस जीवन्रेखा का उप्योग करना चाहते हैं विहान करप्याय ने गार्जियन गाइडेंस जीवन्रेखा का उप्योग करने के अनमुति दी जाए तो बिहान ने चुना हैं गारजियन गाइडेंस और बिहान के साथ में यहां इस्टूडियो में उपलब्द हैं उनकी दादी मा श्रीमती संतो जेवी छाबडा आएए मिलवाते हैं हम आपको संतो जी जैजी नेंदर आप दीमापुर से यहां तक आये हैं हां बिहान को लेकर में आपकी सामाजिक गत्विधियां बहुत ज्यादा चलती हैं और हम जहां तक जानते हैं आप बच्चों को धर्म की संस्कार भी देते हैं सूत्र जीत्यादी बक्तमर वगेर वगेर आप सिखाते हैं तो निश्चित ही आपने विहान को अच्छा सिखाया है और आगे भी आप उसको अच्छे संस्कार देने वाले हैं तो विहान आपकी पूरी बाते मानता है या नहीं मानता है प्राइप्राइर तो बात मानता है लेकिन कभी कभी नहीं भी मानता है क्यों वही क्यों नहीं मानते हो बात विहान अपने से बड़ों की बाते मानना चाहिए और माता पिता और दादा दाजी यह आपको कभी भी गलत सलाह नहीं देंगे है ना तो इनकी सलाह जरूर मानना उसको फॉलो करना है ना यह आपके लिए बड़ी अच्छी चीज होगी तो संतों जी बिहान ने तीसरे प्रस्ण में आपका अपयोग करने का विचार किया है इसको इस प पर भी है पर उसनीए आप घ्यान से देखिएगा इन में से अलग पहचारिये आपके विकल्प का अवरींदनालत्स भी कलप भुखा चंदप्रहवट विकल्प गभाउज विकल्प गह foster शांतिना इसमें से आपको विहान को साहता करनी है क्या इसका सही उत्त्तर होगा मैं इसमें जवाब देना चाहती हूं गह वास्पुज्य आप सलाह दे रही हैं विकल्प गह वास्पुज्य चुनना चाहिए विकल्प गह चुने पक्का आपको दादी माँ पर विस्वास है कि गलत उत्तर नहीं देंगे जी निनायक जी नियत करें विकल्प गह क्या लगता अविहान दादी मा की सलायप सही है पक्का कोई डाउट नहीं चले देखते हैं बिलकुल सही उत्तर बहुत बढ़िया बहुत सुन्दर और आपने इस पकार से दादी मा की सहायता से 3100 मुद्राएं जीत ली हैं हम बिहान आपको बताना चाहेंगे कि इस प्रस्र के और भी सही उत्तर हो सकते हैं जैसे भगवान चंदाप्रव का जो चिन है वो चंदर मा है और अभिनेंदनाथ वास्पूज और शांतनाथ इनके तीनों के उचिन्न है वो त्रियंच है जबकि चंदबुर भगवान का उचिन्न है वो जियोत्सी देव है ठीक इसके अलाबा अगर आपने चलें तो इसका सही उत्तर है कि यह भी हो सकता है कि भगवान शांतनाथ चारों में से तीन तीठंकर चक्रवरती नहीं है जबकि शांतनाथ चक्रवरती है तो इसका यह उत्तर भी हो सकता है लेकिन हमारी जो निर्णाइक टीम है उसके अनुसार यह तीसरा उत्तर भी सही है भगवान वास्पूजे यह बाले ब्रमचारी है इनकोंने बिवाहर नहीं किया पंच बाले तीमें आते हैं इस प्रकार से यह उत्तर बिलकुँ सही है और आपने इस प्रकार से 3100 मुद्रा है जितनी हमारी और से आपको बहुत-बहुत शुमकाम ना है बहुत-बहुत धन्यवास अंतोस जी फिर मिलेंगे आपसे बिहान बहुत अच्छा खेल रहे हैं हम आगे बढ़ते हैं 400 मुद्राओं के लिए चौथा प्रस्ण यह रहा आपकी स्क्रिंड पर उसन है क्रोधकाम माय लोव इनमेंसे एक गलत सब्द है उसको सही सब्द messar में सही शब्द है विकल्पक्ाहिंसा विकल्पक्छुट विकल्पक्गामान विकल्पगा परलत है बताएं में सихी कौन है यहां एक सब्द गरबड है उन चार जो अप्शन दियेगे हैं उनमें से सही सब्द यहां बैठाना है अप्शन ग मान बक्ता हां जी निनाइक जी विकल्प चुन रहे हैं विहां जी विकल्प गा मान कर बताएं इसको नियत करें और बताएं कि उत्तर क्या इनका सही है बीलकुल सही उत्तर बहुत सुन दरभ्यान बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया तो अब यह क्या बनेगा क्रोध मान मायालोब क्या है यह कसाय यह चार कसाएं कसाय चार होती मेरा माया और बहुत रखHH इक्तालिस स्व मुद्राओं आपकी हुई इस पड़ाओं का पहले पड़ाओं का पंच्छिसाबर नाम का जो पड़ाओं है उसका अंत्यम प्रश्ने 5100 मुद्राओं के लिए आपकी स्क्रीन पर ये रहा इह भी थी मंगल आरती इस आरती के लेखक का नाम आपको बताना है आपके विकलप ये रहे विकलप का कईवर भुधरदास जी, विकलप खा कईवर ध्यानतराय जी, विकलप गाप पन्डे दौलत राम जी और विकलप घा इनमें से कोई भी नहीं इस जो आर्थी है आपने जो रोज करते हैं. आप आर्थी इस आर्थी synthetic को लिखने वाले पंडी जीake नाम बताना है आपको कि समय आपको शुरू हो गए चल ला आए पंडीजी life line Life line यूज करेंगे आपने एक life line useful ली है guardian guidance तीन आपकी sizflow दोई विकल्प प्रिशु करतार और संजीवनी कों सी लेंगे दुड़ी विकल्प में दो गलत उत्तर हट जाएंगे उर एक सही है और गलत ऊत्तर रहे जाए गा और परी वेखнов का प्रुरा कुश्चर ही चेंज हो जाएगा 2017 के बिसेधा क्यों अप यह रहा प्रसनाव के सामने अचार स्री विद्या सागर जी को प्रेम से लोग क्या कहते हैं विकल्पका छोते बाबा विकल्पका आचार स्री विकल्पगा संध शुरुमणी और विकल्पगा ये सभी क्या यहां भी डाउट है क्या करें क्या खेकð खेकट करो गे अभी आपके पास लाइफ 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 जालन — फिपिपट ले सकते हो आप पक्का, क्ट खेकड क खेक, क्ट करने से आपको मातर 41 सो रुपे मिलेंगे पक्ता एक लाइफलाइन है ले सकते हो नहीं लेना है जी निर्णाइक जी बिहांच शाबडा कुट करना चाहते हैं इनको कुट करने की अन्मोती दी जाए जी विहान जी आप प्रत्युक्ता से बाहर हो गई आपने एक तालीस समुद्राइं जीत ली हैं यदी आपको इस प्रिस्ण का उत्र देने को कहा जाए जो अपने प्रिस्ण बदला है तो आप क्या चुनोंगे इसमें से नंबरगा संत्सरो मनी विहान आपका ये उत्तर गलत तो नहीं है लेकिन गलत है क्योंकि इसका सही उत्तर है विकल्प घा उपरोक्त सभी लोग आचर स्री विद्यासागर जी गुर्देव को छोटे बाबा भी कहते हैं आचर स्री भी कहते हैं संत्सरो मनी भी कहते हैं किसी को भी आप बोलोगे कहिए संत्सरो मनी तो तुरंद बोलेगा आचर स्री विद्यासागर जी अगर आप बोलोगे चोटे बाबा तो तुरंद बोलेगा आचर स्री विद्यासागर जी अगर आप बोलोगे आचर स्री तो वो बाकी आचारियों को नहीं लेकर के सीधे प तो आप क्या उत्तर दोगे पहले बाला प्रसुन का निर्नाइक जी पहले बाला प्रसुन दिखाये जाए यह भी दिमंगल आरती कीजे इस आरती के लिखक का नाम अगर आप को कहते हैं तो आप क्या बताते हैं नंबर ख कभी वर धानत राय जी आप चुंते विकल्ब ख कभी वर ध्यानत राय जी बताए निर्नाइक जी यह उत्तर आपका विहान बिल्कुल सही था और आपने उत्तर नहीं दिया अगर आप यहां भी लाय निउज करते हैं फिप्ट्ट्ट्ट्य या व हां भी लाकिक लई उज करते हैं वी विकल्प तो आप आगे खेल सकते थे है ना लेकिन आपने हवड़ी कर दी आप प्रत्विक्ता से बाहर हो गए चलो कोई बात ने आप बहुत अच्छे खेले हमारी और से आपको शुक काम ना है तो हम बिहान आगे बढ़ेंगे आपको हमें मुद्राइं भी देनी हैं लेकिन वो मुद्राओं का चेक आपको देने से कुछ विशेश्ची ने सीखी है तो आपने ऐसी क्या विशेश्ची सीखी है तैसे सिद्ध्भक्ती सिद्ध्भक्ती आपको याद है आप सुना सकते हो सुनाओ असरीरा जीवगणा उजूता दंचने एडाडे सायार बना आयारा लखन व्यंक्तु सिद्धानम बुलुतर पेडिरम बंदो दे सत्य कम उमुक्का मंगल बूदा सिद्धा अठ्ट गुनादी दे संसारा अठ्ट व्यकम वेला सिद्धी बूदाने रंचना रिच्चा अठ ट्यवडिवासि नुँ सिद्धा शिद्धान थंट्डमला थिष पद्धी लंधी संभा गुठर सिद्धा भेडिज्दा बंदी दे संभा स्वै दोलुतर अठ्ट इव नुधल कवाड ऊननलम नमो से अवसिद्धानम संभतना मीडिया शम्त्य सैंकार अठ्ट वनुतर पे बहुत सुन्दर विहान बहुत बढ़िया आप सभी लोग जो अपने घरों में बैठ करके हमारा कारिक्रिम देख रहे हैं जानों और जीतों सिजन 2 जूनियर चेम्प आपको इस विहान चावडा के लिए अपने घरों में बैठ के बहुत बढ़ियास तरीके से ताली बजाना चाहिए इस चोटे से बालक ने जो महनत की है बड़े-बड़े विद्वानों को सिद्धभक्ति याद नहीं है रोज कारिक्रिम करवाते हैं मंच मर खड़े होते हैं इसको भी सिद्धभक्ति याद नहीं है और चोटे से बालक ने अपनी मा के सहयोग से सिद्धभक्ति को तयार किया है इसको भक्तामर जी का भी पूरा 48-48 चंद याद थे अभी पढ़ाई की वज़े से थोड़ा बोलता है हम कहीं अटकते हैं इसको भक्तामर जी याद है सिद्भक्ति याद है और और जो सामन चीजें घरों में सिखाई जा सकती है पेरेंट्स के द्वारा माता-पता और दाला लगी के द्वारा वह सम चीजें इसको शिखाई गई है यह जानों और जीतों प्रत्वक्ता आपको इस तरह की बहुत सारी चीज़ों को लेकर के आई है ऐसी बहुत सारी प्रत्वाओं से हम आपको मिलाने वाले हैं आगे भी आप इसको अब असे देखिएगा आपके सामने एक बार पुनाहा उपस्त हूँ जैन जगत की अद्भुत अलोग इक अप्रत्वन ज्यान बढ़ता प्रत्युक्ता जानों और जीतों सीजन टू जूरियर चेंपर लेकर हमारे साथ में आज एक बहुत ही युवा कहें या आलपवय कहें ऐसी उम्र के जिनकी उम्र मात सत्रवर से बास बाड़ा राइस्तान से हैं श्री प्राशुक्त मैं इस प्रत्युता को प्रार्म करूँ इसके पहले अपने सभी साथ भगवंतों की शरणों में नमोस्तू आरिका माता जी को बंदामी एलक छुलक छुलिका जी को इक्षामी समस्त बृतियों को बंदना विद्वानों को प्रणाम और आप सभी महानुभाओं को जय जुन कि अवशेक करते हैं जब भी इनके नगर में साथु भगवंतों का आगमन होता है तो नियम से आहारदान देते हैं नियम से का मतलब जब छुट्टी होती है या जिस दिन क्या चौका लगता है पूरा परिवार धारमिक है और प्रते दिन अवशेक करने के लिए परिवार के सभी लोग मंदर जी पहुंचते हैं ये ऐसी व्यवस्था आपको बागर प्रांत में मिलेगी कि जहां घर का हर व क्यारत रोगी सक्ष्ध मनी की छोटे ही सुंदर प्रतमा बिरा थमाने प्रतिश्रित हैं और ये प्रतिजिन उस प्रतमा जी का कि अपनी मंई पापा के साथ में अब्शेख करते हैं पूजन करते हैं जानदastically यहां कि आपको कैसा लग निदि यहां का वातवरन बहुत अच्छा है यहां पर आने के बाद इतने ज्ञानवर्धग व्यक्तित्व से मिलके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है तो प्रासों का आप प्रदिन अप्षे कुझन करते होई तो ठीक बात है आपके घर में मंदर है श्री जी विराजमान है बहु है मैं मुझे पढाई में रूची है क्केल कुद में रूची है अच्छा क्या खेलते हैं मैं से तो खेलता हूँ लेकिन अगर यह जो समय चल रहा है हमारे अधिकांस आपकी उमर के जो बच्चे हैं दो साल से लेकर के 20 साल तक के जो बच्चे हैं सोशल मेडिया बहुत जाद आक्टिव है और दिन भर शॉट्स देखते हैं रील बनाते हैं अप्रोड करते हैं तो आपका इंट्रेस्ट निस सब चीजों में नहीं है उन उपलब्धियों का सकारत्मक कारियों में अगर आप उप्योग करते हैं आप अपने बच्चों को धार्मिक कारिक्म देखने के लिए प्रेरत करते हैं उनके साथ बैश करके चाहिए यूटूब हो या फेस्बुक हो या एक्स हो हो या जो भी है उनमें आये हुए जो धार्मिक प्रोगाम हैं उनको आप अटेंड करते हैं उनको देखते हैं उनको चलाते हैं तो आपके घर में संसकार भरे रहेंगे और यदि आपने अपने बच्चों के हाथे मोबाल दे दिया तो विश्वास बानियेंगा घर में आश्रीलता इसलिए इस बच्चों को आप जब भी मोबाल देते हैं तो उनकी इस गत्विदी पर आपको नजर बनाये रखनी है हम यह नहीं कहेंगे कि उनको यह सब चीजें रिस वगरे और भी रिल वगरे नहीं देखना चाहिए हो देखेंगे एक उम्र का तकाजा होता है जब भी उ हार्मोनिक बद्राव होते हैं हार्मोस में जो परिवर्तन होता है उसके अनुसार वो सब देखेंगे करेंगे लेकिन यदि उनका जुकाओ संसकारवान होगा तो वो गलत राह पर चलने से बचेंगे तो मैं प्रासुक आपको बहुत श्रीक्रता पूर्वक इस प्रतियुक प्रतिभागी से 5 प्रशन पूछे जाएंगे और संपूर्ण चरन में कुल 20 प्रशन होंगे पहले चरन का नाम पंच स्थावर होगा जिसमें पहला प्रशन प्रिथवी काय नामक दूसरा जलकाय तीसरा अगनिकाय चौथा वयू काय पांचवा प्रशन वनस्पतिकाय होग प्रतिभागी दूसरे चरन विकलत्रय में प्रवेश करेगा जिसमें 6 प्रशन 2 इंद्रिय नामक होगा 7 त्री इंद्रिय आठवा चार इंद्रिय नौवा असंगी पंचेंद्रिय और 10 प्रशन संगी पंचेंद्रिय होगा तीसरा चरन देवगति नामक होगा जिसमें 11 प् प्रतिभागी मुमुक्षु कहलाने लगेगा और प्रतियोगिता के अंतिम एवं चौथे चरण में प्रवेश करेगा जिसका 16 प्रश्ण 9 अनुदिश नामक होगा सत्रवाँ प्रश्ण पंच अनुद्तर, अठारवाँ प्रश्ण चक्रवर्तीच, उननीसवाँ प्रश्ण तीर्थं करेच्छु, बीसवाँ एवं कारिक्रम कांतिम प्रश्ण मुक्षार्थी कहलाएगा एवं एक लाख ग्यारा हजार रुपए की धनराशी अपने नाम लेकिन आपको बता दें, पहले चरण में समय सीमा एक मिनट होगी, यानि 60 सेकिंड के अंदर ही प्रतिभागी को उत्तर देना अनिवार्य होगा, दूसरे चरण में प्रवेश करते ही उत्तर देने की ये सीमा समाप्थ हो जाएगी, इस प्रतियोगिता के दौरान प्रतिभ दी जाएगी, जिसका प्रयोग वे समय आने पर कर सकेंगे. पहला द्वेविकल्प, दूसरा प्रश्न परिवर्तन, तीसरा गाजिन गाईडिन्स, चौथा संजीवनी. द्वेविकल्प जीवन रेखा का प्रयोग करने से कारिक्रम के प्रश्न में से दो घलत विकल्प हट प्रश्न परिवर्तन जीवन रेखा के अंतरगत जेन धर्म के अनुसार आठ विश्यों में से वर्तमान प्रश्न का परिवर्तन कर सकते हैं। संजीवनी जीवन रेखा का उप्योग आप कारिक्रम में तीन बार कर सकते हैं। लेकिन इसमें घलत उत्तर देने पर आप से पूछे गए प्रश्न की पुरसकार राशी आपके द्वारा जीती गई राशी में से काट ली जाएगी। और यदि राशी कम पड़ जाती है तो शेश राशी आपके नाम रिन के रूप में अंकित होगी जो आपके द्वारा दिये गए अगले प्रश्न के सही उत्तर पर विजित राशी में से जमा की जाएगी। आप पूछे गए प्रश्न के उत्तर में शोर नहीं होने पर इस जीवन रेखा का अधिक्तम तीन बारोपियोग कर सकेंगे। तो ये हैं कारिक्रम जानो और जीतो सीजन टू जूनियर चेंप की रूप रेखा एवं शर्तें। प्रतियोगिता के दूसरे चरण में कभी भी दो ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे जिनमें कोई विकल्प नहीं होंगे। एक विजुल होगा जिसका नाम होगा देखो, बूजो और बनाओ। जिसमें आपको एक चित्र दिखाया जाएगा, उसे आपको पहचानना है। सही उत्तर देने पर आपको निर्धारित राशी प्राप्त होगी। इस प्रश्न के लिए आप जीवन रेखा उप्योग करने के लिए अधिकारी नहीं होंगे। दूसरे चरण में ही एक और विशिश प्रश्न होगा जिसका नाम होगा सुनो सुनाओ और गुन गुनाओ। जैन धर्म के स्तुती, पाठ, पूजन आदी में से एक लाइन आपको सुनाई जाएगी। उसके आगे की लाइन निकटतम अंतरा तक आपको उत्तर स्वरूप सुनानी है। आपको मैंने जो नियम और शर्तें बताई हैं समझ में हैं। तो हम प्रतियुक्ता को शूल करें। लीजे। जैन जगत की आदभोत आलोकिक अप्रतिम ग्यान बढ़त प्रतियुक्ता जानों और जीतो। सीजन टू जूनियर चेंप। प्रारम करते हैं प्रासुक जैन के साथ में प्रासुक 35 पर नामक पढ़ाओ का पहला चरण। पहला प्रस्ण। बरस्पतिकाय नाम का ये रहा आपकी स्क्रिण पर। प्रस्ण है तीर्थंकर अनंतनात भगवान का चिन्ह। आपको बताना है आपके विकल्प ये रहे विकल्प का बैल, विकल्प खा बंदर, विकल्प गा हाथी और विकल्प घा से ही। विकल्प घा से ही। पक्का। जी। टाइमर स्टार्ट नहीं हुआ, आपने उत्तर दिया है। आप श्योर हैं। जी। जी नियत करें विकल्प गा से ही। भगवान अनंतनात का चिन्ह बता रहे हैं प्राशुक से ही। और बताएं कि क्या ये उत्तर सही है। प्राशुक बिल्कुल सही हुत और बहुत बढ़िया। आप 11 समुद्राइं जीत रहे हैं। हमारे पास मैं आपसे बात करने के लिए बहुत सारी विशेबस्तू है। लेकिन हम पहले प्रसा प्रसनों के साथ में आगे बढ़ते हैं। इन में से अलग पहचानी हैं। आपके विकल्प हैं। विकल्प का गिरनारी, विकल्प खा अयुध्या, विकल्प गा सम्मेज सकर, विकल्प गा पावापुर। आपका समय प्रारम है। यदि आपको संधे होता है तो प्रासुक आपकी चारों जीवन रेखाएं। द्विकल्प, प्रश्व परिवरतन, गारजियन गाइडेंस और संजीवनी। मैं द्विकल्प के साथ जाना चाहता हूं। द्विकल्प चुनेंगे। जी, निरनाइक जी, प्रासुक अपनी पहली जीवन रेखा का उपयोग करेंगे। इसका नाम है द्विकल्प। आपसे निवेदन कृपया दिये गए चार विकल्प में से दो गलत विकल्प हटा दीजे, एक सही और एक गलत विकल्प दिखाईए। जी, प्रासुक ये रहे आपके दो विकल्प। विकल्प का गिरनारी, विकल्प खा आयोध्या। नहीं आ रहा है। मैं सोच रहा हूँ। अच्छा। मैं विकल्प का के साथ जाना चाता हूँ। यदि आपको संदेह है तो आप अपनी जीवन रिखा का उपयोग, दूसरी जीवन रिखा का उपयोग ही कर सकते। यह आविशक नहीं है कि आप एक ही जीवन रिखा का उपयोग करें। आप तीनो जीवन रिखा उप ले सकते हैं। कोई विकल्प नहीं है। अभी आपकी तीन जीवन रिखा शेश हैं। प्रस्व परिवरतन, गारजियन गाइडेंस और संजीवन। और शेश हैं। तो हम नियत कर देते हैं। विकल्प खा खा आयुध्या। विकल्प खा आयुध्या। पक्का है। अब बदलेंगे नहीं। जी नियत करें विकल्प खा आयुध्या। और बताएं कि क्या ये उत्तर सही है। जी बिल्कुट सही उत्तर। प्रासुक ये उत्तर आप देखर के 21 सुबुद्राइं जीत गई है और ये टेक्निकल प्रसने हमने आपको पहले बताया था इसमें आपने आई-क्यू पावर का इस्तिमाल करना पड़ता है जो बच्चों में बहुत ज़्यादा होता है और इसलिए जूनिर चेंप में हमने इसको लिया है आपका आई-क्यू टेस्ट करने के लिए अगर आपको आपने तुक्का भेडाया है और उत्तर सही निकला थे तो भी कोई बात नहीं आप पुरुषका राशी जीद गए और यदि आपको इसका रहस्य समंझ में आया है फिर आपने उत्तर दिया है तो रहस्याप हमें पताने का प्रयाश करेंगे जी इसमें चारो और अयोध्या शिद्ध शेत्र नहीं है। तो अप्षा है 2021 है open था निश्यद्ध मौरूकोर तूण से सित्ध शेत्र अलग पहचानains है। बीच तितंकर भगवान का निर्वान हुआ है और पावापुर से महामिर भगवान का निर्वान हुआ है जबकि अयुध्या से किसी भी तितंकर का निर्वान नहीं हुआ लेकिन वहाँ आधिना थाधी तितंकरों का जर्म हुआ है ठीक ना तो ये अलग अयुध्या है और बा के लिए तीसरा प्रसन ये रहा आपकी स्क्रीन पर तीसरे द्रव्य का नाम आपको बताना है आपके विकल्प हैं विकल्प का पुद्गल द्रव्य विकल्प खा काले द्रव्य विकल्प गा धर्म द्रव्य और विकल्प गा आकास द्रव्य आपका समय प्रारंब है यह जो घड़ी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो प्रासुत यह रुकती नहीं है आप अगर उत्तर नहीं दोगे और टाइम आप हो जाएगा तो आप प्रतिवता से बाहर हो जाएगे मैं ऑप्शन गा के साथ जाना चाहता हूं ऑप्शन गा चुनें गया पक्का है कोई संद्य है पक्का जी निर्नाइक जी नियत करें विकल्प गा धर्म द्रव्य प्रासुक जैन कह रहे हैं कि तीसरे द्रव का नाम धर्म द्रव्य है बताएं कि क्या यह उत्तर सही है प्रासुक आप पाट साला जाते हो पाट साला चलती थी अभी नी चलती है पहले चलती थे तब जाती यह तो गलत बात है आप अपने हां समाज में मंदर जाओ कोई जो आपके मम्मी लोग है या मुहले में जो भी आंटी लोग है उन सब को नोलिज होता है तो वह भी पाट साला को अटेंड कर सकते हैं और नहीं तो किसी को जानकार आपके हां होंगे उनको यह जिम्मेधारी देखर कि आप आप जुरूर शुरूर करवाईए पहले छोटे से बड़े सब्ड़ बच्चो की बाट शाला थी अभी इनोंने कुछ दिनों पहले ही चालू करी है उनमें क्या है इसे छोटे बच्चे उनको ही चालू करी है बड़े बड़े चालू करी है यह जो प्रसन है ना चोटे बच्चों माला प्रसन है यह शुरूआत क बताए निना जीव, बिल्कुल सही उत्तर बहुत बढ़िया, एक 300 मुद्राइं प्रासों का आप जीत रहे हैं। 6 द्रवे, जीव, पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकास, और काल। जीव, पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकास, और काल। हम इसके विस्तार में नहीं जा सकते हैं, क्योंकि हो सकता है कि आगे प्रस्न, उसे रिलेटेड हो और हम अभी आउट कर दें, तो हमारे तो गया न जहां हम आपको आउट कर सकते हैं। इसलिए वो सारी डिल आपको नहीं मताएंगे। जी, आगे बढ़ेंगे प्रासुक, चौथा प्रस्न 41 समुद्राओं के लिए ये रहा। पूजन का द्रव्य नहीं है। बहुत सिंपल प्रस्न हैं, आप रोज पूजन करते हैं। आपके विकल्प हैं, विकल्प का चना, विकल्प खा चावल, विकल्प गा जल, विकल्प गा फल। पूजन का द्रव्य नहीं है। टाइम आपका प्रारम है। विकल्प का चना, विकल्प का चना, पक्का। आप पूजन करते हो और उसमें चना आपके नहीं लगता पका नियत कर दें जी निनायक जी प्लीज फिक्स कीजे विकल्प का चना ये पूजन के दिर्वे में शामिल नहीं है और बताएं कि क्या ये उत्तर सही है बिलकुल सही उत्तर बहुत बढ़िया प्रासुक पूजन के आठ दिर्वे कहें जल फिर चंदन अक्षत पुष्प नेवेद्य दीप धूप फल दीप धूप और फल ये आठ दिर्वे होते हैं तो इन आठ दिर्वे में कहीं भी चने का उलेक नहीं है हमारे दिगंबर जेंधर्व में चावल की अत्रिक्त अन्य खाद बस्तूओं को प्रियोग में लेने की परंपरा नहीं है सास्त्री आदिश्टो है परंपरा नहीं है इसलिए जो आपका उत्तर है वो परंपरा के अनुरुप तो सही है लेकिन सास्त्र के रुफ सही नहीं है आचार उमा स्वामी केद्वारा लिखा गया उमा स्वामी स्ट्रावकाचार में उजन के 22 तरियूं का ऊलकिया गया है उसमें ये सब चीजें शामिल है लेकिन यहाँ चुकि हमने परंपरा के उस्यार प्रस्ट किया है तो उसमें चना शामिल नहीं होता, इसलिए आपका उत्तर बिल्को सही है, बहुत अच्छे जा रहे हैं, 41 सो रुपे आपने जीत लिए हैं, आगे बढ़ेंगे पहले चरण का, अन्तिम प्रिश्ण पांच माप्रिश्ण पृत्योक्ता का, जिसका नाम है बनस्पती का है, ये रहा आपकी स्क्रीड बर, भगवान महामीर की प्रशिद्य पूजन के लेखात, विकल्प हैं आपके विकल्प का कईवर ध्यानत राय जी, विकल्प खा कईवर जिनेश्टरदास जी, विकल्प गा कईवर भानुमल जी, विकल्प गा कईवर विन्दावंदास जी, आपका बाइन समय प्रारम होता है यह जितने भी नाम है यह सब पूजन लिखने वाले बिद्वान है कभी है इन्होंने भाहत सारी पूजन अगर आपको उत्तर समझ में नहीं आ रहा जी वन्रेख आप ले सकते हैं। समय निकलने के बाद में पस्ताने के लबा कुछ आत्मा आने वाला नहीं है। अप्शन घर कविवर व्रंदावंदाश जी। अपका है। जी। कोशन दे हैं। नहीं। जी निर्नाइक जी प्रासुक चुर रहे हैं। विकल्प घर कविवर व्रंदावंदाश जी। किरपया बताएं। नियत करें हो बताएं। उत्तर सही है या नहीं? राशुक बिलुकुल सही उत्तर, बहुत बढ़िया. आपने एक काउंस हो मुद्रा जितनी हैं. आप यदि कोई विश्यस बात नहीं हुई, तो आप यहां से कम से कम एक काउंस हो, रुपे ले करके जाएगे. क्या अनुभव कर रहे हैं, आप कैसा ल नाग से कम से कम एक काउंस हैं, रूपेशा हैं, जिसक रूपा करया कं से कुछयारी कुछा जाना, शुथा काउंस हम्यारा कूंस है? cricket में मज़ा भी आता है और थोड़ा दर भी लगता है चाहीं चाहीं आपसे पोच्टा हूं क्रिकेट में नहीं कहलता है लेकिन cricket की एक बात मुसे समझ में नहीं आई आज तक क्या है जैसे आप football खेलते हो न तो वहां गोल की पर होता है वो क्या करता है बोल को रोकता है बोल में जाने से बोल को रोकता है लेकिन क्रिकेट में जो विकेट कीपर होता है वो विकेट कीपर होता है ऐसा क्यों है वो विकेट कीपर अपोजिशन टीम का होता है जो दो बैट दो टीम में खिलती है तो उसका नाम विकेट कीपर क्यों है विक्ट्रीकिपर वे इसलिए है की वह जासे बॉल आये बॉल को कैच करके उसी टीम के लिए विक्ट बचा लियुथे मातलब जैसे सामनने वाली टीम खेल रहे है कोई अगर बैटिंग कर रहा है और बॉल अगर विक्ट्रीकिपर के पास आई तो व ही काम यह उसको तो बॉल को लेकर के दूर फेकना चीए ना, वो विकेट कीपर है, कि जिससे एपोजिशन टीम गिराना सके लेकर हो तो ल्टा काम करता है, विकेट उसके खुद की टीम के बचाने के लिए गिराता है ना? अशो यह एक टेक्नीकल कुष्षन है, आप किसी करकेट की जानकरो, पूसना कि बचाने के लावाले की जानकरो, ना, क्यू रख्टे हो आप? मेरी बात कुरलने था मतले ना? मेरा पी जानता हूं और ना मिला इंटरस्ट है लेकिर न जो जो समझ माया भी पूस लिया, मैं जानता नहीं हूँ, अगर आप लोग किसी को मालूम है कि उसका नाम जैसे गोल कीपर गोल को बचाता है, वैसे विकेट कीपर विकेट को क्यों नहीं बचाता है, आप लोग जबूर बताईएगा मेरे लिए, परस्वाइब आज का समय प्रतिक्ता जानो और जीतो, सीजन टू जूनियर जेम, कल अबस जाईएगा, इसी समय, आधने टीवी चान।